जैसे हमारे भारत में गोरखा और राजपुताना बटालियन है ना, वैसे ही रूस के व्लादिमीर पुतिन ने एक अनऑफिशियल बटालियन बना रखी है जिसका नाम है वैगनर, जिसमें बड़े ही खतरनाक सिपाही हैं जो पुतिन के कहने पर किसी की भी वाट लगा सकते हैं। बहुत खतरनाक। और ऐसा भी कहा जाता है कि यूक्रेन से युद्ध में भी इस वैगनर बटालियन ने बहुत कहर ढाया था और ये वैगनर बटालियन पुतिन के दिल के काफी करीब है, मतलब पुतिन का हार्ट चाइल्ड है। और अब इसी पुतिन के हार्ट पर फ्रांस और ब्रिटेन ने चाकू घोंप दिया है। कैसे? ब्रिटेन और फ्रांस ने उसी वैगनर आर्मी को टेररिस्ट ग्रुप घोषित करने का फैसला किया है। मतलब कि वैगनर की तुलना अब अल कायदा और आईसिस जैसी ऑर्गेनाइजेशन से होगी। पर क्या पुतिन इस बात को पसंद करेंगे? नहीं। क्या पुतिन फ्रांस और ब्रिटेन को छोड़ देंगे? नहीं। पर इससे वर्ल्ड वॉर थ्री का खतरा हम सब पे मंडरा रहा है। आपका इसके बारे में क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। कर्नाटका में फाइनली कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। 10 मई को हुए विधानसभा चुनावों में एक सौ सैंतीस से ज्यादा सीटें जीतकर पूर्ण बहुमत के साथ कांग्रेस कर्नाटका में सरकार बना रही है। इससे पहले राज्य में बीजेपी की सरकार थी, पर ऐसा क्या हुआ कि मोदी जैसा चेहरा होने के बावजूद भी बीजेपी को हार का मुंह देखना पड़ा? क्या राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा की वजह से ऐसा हुआ? क्या बीजेपी का कोई प्रमुख चेहरा ना होना इसकी वजह बना? क्या बीजेपी का 40% करप्शन का मुद्दा उनकी हार का कारण बना? या फिर केरल स्टोरी देख के हिंदू तो नहीं जागे, लेकिन मुस्लिमों ने एकजुट होकर कांग्रेस को वोट दे दिए? या फिर आम आदमी पार्टी के तर्ज पर कांग्रेस की फ्री की रेवड़ियां बांटना, जैसे कि फ्री की बिजली या फिर बेरोजगारी भत्ता जैसे प्रलोभन, या फिर जनता ने हिंदू मुस्लिम की जगह लोकल मुद्दों पर ही वोट डाल दिए? आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर।